यहां जो तस्वीरे आप देख रहे हैं इन्हें अलग अलग अखवारों के लिए एक ही शक्स ने डिजाइन किये हैं इनकी कलाकारी अक्षरों के माध्यम से अभिवक्ती पाती है लंबे समय से जैन कमल ने इस विधा को अपना अंदाज दिया है मुझे लगता है जब से शुरू हुई है जिन्द के बच्पन से ही अक्षरों को देखना, लिखना, ड्राइन करना यह एक बेसिक बलड में ही है सायद इसलिए ऐसा हुआ है और बच्पन से ही काम करते चले आ रहे हैं और अक्षर के साथ काम करते करते देश के जितने भी बड़े अक्षवार हैं सभी के थोड़े बदल दिये हैं ऐसा एक बेसिक जो है वो चला है अक्षवारों का पाठक आज जहां कम हुआ है वह ही उसके अस्तर में भी काफी बदलाव आये है यही वजह है कि जो गंभीरता नजर आनी चाहिए उसमें कमी है मगर इसमें सुधार हो सकता है पाठक उतने नहीं जुड़े हैं पहले से अभी तक क्यों पढ़ने के प्रकिरिया टेलिविजन और कम्पूटराजीशन मोबाईल के कारण चेंज हुआ है लेकिन अखवार बहुत अच्छी तरह से अगर लोगों के सामने दिया जाए अच्छी बातें दी जाए तो पढ़ने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज है जो आज की अखवार में नहीं है और इसी से मुझे लग रहा है अभी आने वाले अखवार जो है वो एक गॉसिप का कॉर्णर बन गया है उसके अलावा कुछ नहीं है सिटी अवेरनेस, लोगों की बातें, लोगों की तकलीफें, न्यूज प्रॉपर जो बाते हैं वो सब नहीं होने के कारण ये बहुत गलत तरीके से जो है अखवार एक अलग दिसाम में जा रहा है और इसलिए उसके रीडर्शिप कम होती जा रहे है हर शक्स में जैन कमल को एक अक्षर नजर आता है इसलिए अपने अंदाज में वे उसे उकेरते हैं और उसमें जान डालते हैं हर आदमी जब मैं अगर शगन भूजवल को देखता हूँ अगर मैं अडवानी जी को देखता हूँ सब मुझे अलग-अलग फॉंट के रूप देखते हैं और एक दूसरे से लड़ते हुए एक दूसरे से प्यार करते हुए इस तरह से अक्षर देखते हैं शब्द गर्ब भी धारन करता है इसकी कलपना आसान नहीं है मगर जैन कमल की मौलिक सोच चे ये भी संभव नज़र आता है इस मुकाम पर भी अपने काम को बहुत कम आखना यही बताता है कि इनकी प्यास इसका लाके प्रती बहुत गहरी है जन्दगी की असली उडान अभी बाकी है अपने इolaदों का इमतहान अभी बाकी है अभी तो नापी है मुठी बर जमीन सारा आसमान अभी बाकी है इसी जजबे के साथ जैन कमल आज भी उसी तरह खोए हुए है जैसे एक बच्चा खिलونों के साथ खोता है हालाकि इनकी दुनिया में सिर्फ शब्द है कैमरामेन अनील नोटियार के साथ अबनींद राश्टोष लेमन टीवी मुंबई